omshanti. सत्रह जुलाई के शुरुआत में सबका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं, समय और संकल्प रूपी खजाने पर अटेंशन दे। समय, टाइम और संकल्प, thoughts हमारे पर अटेंशन दे, जमा का खाता बढ़ाने वाले पद्मा पदम पति भवा। वैसे खजाने तो बहुत हैं, समय है, श्वास है, संकल्प है, गुण है, शक्तियाँ हैं, ज्ञान है। ये खजाने बहुत सारे हैं जो कि स्पिरिचुअल खजाने हैं, आध्यात्मिक जो परमात्मा से मिलते हैं। लेकिन समय और संकल्प विशेष इन दो खजानों पर अटेंशन दो। परमात्मा हमें अटेंशन दिला रहे हैं यहाँ पर एज अ टीचर। हर समय संकल्प श्रेष्ठ और शुभ हो, ऊँचे संकल्प हो और शुभ संकल्प। बोलते हैं ना कि अशुभ क्यों सोच रहे हो, श्रेष्ठ सोचो, ऊँचा सोचो, छोटा मत सोचो हो तो जमा का खाता बढ़ता जाएगा। क्या जमा होगा? आत्मा के अंदर संकल्प अपवित्र होने से लॉस होता है, एनर्जी लूज होती है। संकल्प अगर पवित्र हो, श्रेष्ठ हो, ऊँचे हो तो एनर्जी बढ़ती जाती है, आत्मा थकती नहीं है। एनर्जी मतलब कि उसकी पावर बढ़ती है आत्मा की। वैसे आप नेगेटिव thoughts करो, जो नहीं हुआ है उसके बारे में भी डर करके ऐसा ना हो जाए, वैसा ना हो जाए, ऐसा हो गया तो वैसा हो गया, तो अशुभ सोचो तो आत्मा की एनर्जी ड्रेन आउट हो जाती है। इस समय एक जमा करेंगे तो पदम मिलेगा। हिसाब है, एक जमा मतलब एक श्रेष्ठ संकल्प किया, एक ऊँचा संकल्प किया, शुभ संकल्प किया तो जमा हो जाएगा। किसमें? आत्मा की तिजोरी। अब कोई फिजिकल तिजोरी तो है नहीं, आत्मा की एनर्जी में एक का पदम गुणा करके देने की यह बैंक है। इसलिए क्या भी हो, त्याग करना पड़े, तपस्या करनी पड़े, निर्माण बनना पड़े, कुछ भी हो जाए, इन दो बातों पर अटेंशन हो तो पद्मापति बन जाएँगे, पद्मा पदमपति बन जाएँगे। अच्छा, त्याग करना पड़े कुछ भी, इसलिए क्या भी हो त्याग करना पड़े। त्याग किस प्रकार का हो सकता है? समय और संकल्प। समय के मामले में कोई आपसे व्यर्थ बातें कर रहा हो, कोई आपसे नेगेटिव बातें कर रहा हो, आप उस समय उस व्यक्ति के साथ ना रह करके, उससे दूर होकर के, उस संबंध से दूर होकर के आप त्याग कर रहे हो। तपस्या करनी पड़े, नेगेटिव thoughts बहुत ज़्यादा आते हैं। अब श्रेष्ठ की जगह, शुभ की जगह अशुभ संकल्प आते हो। तपस्या करनी है, प्रैक्टिस करनी है कि मेरे अंदर जनरेट करूँ मैं शक्ति शुभ संकल्पों की और श्रेष्ठ संकल्पों की। जो भी नेगेटिव थॉट आते है उसको बार बार परिवर्तन करो, तपस्या करके, मेडिटेट करके। अच्छा, और क्या त्याग करना पड़ सकता है हमें? तो परमात्मा कहते हैं कि कभी-कभी संकल्प जो होते हैं हमारे अंदर नेगेटिव कुछ लोग डालने की कोशिश करते हैं या हमारा समय व्यर्थ गंवाने की कोशिश करते हैं, हमें कह करके बात बात बार बार कि नहीं हो सकता, तुम नहीं कर सकते, तुमसे नहीं होगा, तुम इसके लायक नहीं हो।
तो हमें कभी कभी अपनी जो फीलिंग्स होती हैं, जो कि हमें खुद भी ये समझाती हैं कि हाँ ये जो कह रहे हैं ये सही है, मैं शायद से नहीं कर पाऊँगा, नहीं हो पाएगा मुझसे, इसका हमें त्याग करना बहुत ज़रूरी है। ये तभी हो पाएगा जब परमात्मा पर पूरा हंड्रेड परसेंट भरोसा होगा। तपस्या करनी पड़े, निर्माण बनना पड़े। कोई आपको कहे कि you know आप इसके लायक नहीं हो, नहीं हो पाएगा, चुपचाप निर्माण हम्बल होके अच्छा जी ठीक है जी, आपको जो ठीक लगता है ठीक है। इसमें हमारा क्या हो रहा है, हम बहस नहीं कर रहे हैं तो हमारा समय भी बच रहा है। नहीं नहीं मैं करके दिखाऊंगा, आप क्या समझते हो मुझे, नहीं, समय बचा हमारा, बहस करनी नहीं पड़ी। निर्माण होने से समय बचा, संकल्प बचे, बार बार हमें युद्ध नहीं करना पड़ रहा है तीरों से कि नहीं आप जो बोल रहे हो गलत है, मैं जो करके दिखा दूंगा, मैं कर सकता हूँ, मैं नहीं करूँगा तो कौन, नहीं, हमें प्रूव नहीं करना है किसी को। समय बचा, संकल्प बचे। तो निर्माण बनना पड़े, कुछ भी हो जाए, इन दो बातों पर अटेंशन हो तो पद्मापदमपति बन जाएंगे। आप समझ गए होंगे शायद से। omshanti.